Hi guys, welcome back to my channel. तो आज मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं खाने में क्या बनाऊं। फिर मुझे दिखा गोभी, तो रोज़ सब्जी खा खा के तो मैं बोर हो गई, तो मैंने बनाया गोभी के पराठे। तो स्टार्ट करते हैं कि मैंने कैसे गोभी के पराठे बनाए। तो सबसे पहले तड़के के लिए लेंगे हम जीरा, राई, कड़ी पत्ता, प्याज, धनिया और मिर्ची। इन सबको तेल में फ्राई कर लेंगे।
फिर
इसके बाद में हम डाल देंगे गोभी और स्वाद अनुसार जो भी आपको मसाले डालने हैं आप डाल सकते हो। मैंने डाला है हल्दी, नमक, धनिया और मिर्ची। और अब हम इसे थोड़ी देर पकने देंगे, करीबन पाँच से छः मिनट। और यहाँ पे मेरा स्टफिंग तैयार है। तो इस पराठे को हम दो तीन तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले आप लोई लें और उसको बेल लें। उसके बाद में जो स्टफिंग हमने तैयार की थी उसको भरें और अच्छे से स्प्रेड कर दें और उसके बाद में उसको अच्छे से कवर कर दें, जिससे जो हमारी स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। और हमें धीरे धीरे करके बेलना है, वरना पराठा फट जाएगा। फिर उसके बाद में हमें तवा गरम करना है और उसमें घी से हमें पराठा सेक लेना है, चाहे तो आप तेल से भी सेक सकते हो। तो मैं ये पराठा भी पहली बार ही बना रही हूँ, पर मुझे डर लग रहा था कि कहीं ये फट ना जाए, पर ये बहुत अच्छे से बिल गया है और ये देखिए कितना प्यारा सिक गया है।
अब
आता है सेकंड तरीका, हमें दो लोइयाँ लेनी है, बिल्कुल छोटी छोटी सी, और उसकी दो रोटियाँ बेल लेनी है। तो पहली रोटी पे पहले अच्छा सा स्टफिंग लेके उसको पूरे तरीके से स्प्रेड कर लेना है चम्मच के थ्रू, और उसके बाद में जो हमने दूसरी रोटी बेली है उसको उसके ऊपर लगा देना है और साइड से ऐसे पकड़ पकड़ के उसको पैक कर देना है।
फिर उसको
हमें हल्के हल्के बेल लेना है, जिससे हमारा पराठा फटेगा भी नहीं। और ये थोड़ा सा इजी है, अगर आप पराठा बनाते हैं और नॉर्मल पराठा बनाते हैं तो स्टफिंग बाहर निकल जाती है, लेकिन इससे आपकी स्टफिंग भी बाहर नहीं निकलेगी। को भी घी लगा के अच्छे से सेक लो। तो देखो कितना सुंदर लग रहा है। इसके बाद में आता है थर्ड मेथड। जब आप बोर हो जाओ तो इसके बाद में जो हमारी स्टफिंग बची है उसको हमारा जो आटा गला है उसी में ही मिक्स कर ले पूरा, और कहीं पे अभी आपको अब स्टफिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली रोटी की तरह इसको बेल लो और इसको सेक लो। तो ये भी खाने में टेस्टी ही लगता है, बट उतना नहीं जितना स्टफ़ वाला, बट हाँ ये टेस्टी लगता है। और यहाँ पे हमारे पराठे बन के रेडी हो चुके हैं। आप चाहे तो दही से खा सकते हैं, चटनी से खा सकते हैं। और यहाँ पे मैं अब करने वाली हूँ दही ऑर्डर। और ये देखिए यहाँ पे मेरा दही भी आ चुका है और अब मैं जा रही हूँ प्लेटिंग करने के लिए। यहाँ अब मैं इसको टेस्ट करने जा रही हूँ और ये मैंने खा लिया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है। होप आपको मेरी ये वाली रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करना। Thank you.